हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 Apr से लेकर 17 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अभी करेंटली मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप अगर व्हाट्सएप मैसेज या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए। और देखिए, जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो सकता है क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप अगेन मैं कहूँगी व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज मुझे करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of pentacles and the receptive. और देखिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज़ की बात करता है, किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल भी चीज़ों के अप एंड डाउन होने की, इन एंड आउट होने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आप एक चीज़ के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, एक चीज़ के ऊपर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, एक से ज़्यादा चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं, आपकी लाइफ में चल रही हैं और कहीं अगेन मैं कहूँगी इन्हीं चीज़ों में आप in and out, up and down होते हुए दिख रहे हैं। किसी दिन बहुत ग्रेट एनर्जीज रहती हैं, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रहता है और दूसरे दिन कहीं आप लो एनर्जीज में रहते हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और फिर से मैं कहूँगी कि आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं और इसीलिए वो डिसीजन, वो चॉइस भी आप नहीं ले पा रहे हैं। या फिर देखिए इसी चीज़ को लेकर एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज़ हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप दो से ज़्यादा चीज़ों में या फिर किसी दो चीज़ों में एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। थोड़ा सा चैलेंजिंग हो रहा है, थोड़े से इश्यूज़ हो रहे हैं, लेकिन आप बहुत ही ब्यूटीफुली एक बैलेंस ला पा रहे हैं, इन्हीं चीज़ों को मैनेज कर पा रहे हैं एंड इन द प्रोसेस एक फ़न, मज़ा, मस्ती भी आप कर रहे हैं या फिर बहुत ही मस्ती से आप इन चीज़ों में बैलेंस ला पा रहे हैं।
और देखिए जो भी सरफेस लेवल की एनर्जीज हों, कहीं डीपर लेवल के लिए रिसेप्टिव का कार्ड कहता है कि आप मन ही मन हर चीज़ के लिए एक सब्र, एक पेशेंस रखते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं seven of pentacles reverse and grace. और देखिए सबसे पहली बात यहाँ पर दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं, तो आप बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को इस वीक डील कर रहे हैं, चाहे वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो चाहे पर्सनल हो, कहीं emotions, feelings in general you know missing रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए अगर specifically seven of pentacles reverse के कार्ड को देखें तो हो सकता है इस वीक अपने पर्सनल फ्रंट में आप एक पॉज लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं, आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा पास्ट को रिव्यू करना चाह रहे हैं, या फिर you know again personal front में इन जनरल या फिर किसी स्पेसिफिक पर्सनल फ्रंट के एरिया में अभी तक आपने क्या अचीव किया, आपने क्या किया जिससे कि you know एक प्रॉफिट हुआ, जिससे कि आपको एक पॉजिटिव आउटकम मिला, और क्या किया जिससे कि आप परेशान हुए, उसी के हिसाब से आप एक कोर्स ऑफ एक्शन या फिर एक डायरेक्शन चूज़ करना चाह रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी कि उसी के बारे में आप सोचते हुए दिख रहे हैं, प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं कि आपको कौन सी डायरेक्शन अगेन लेनी चाहिए। जो आप अभी तक कर रहे थे आप वही करते रहें, वैसे ही आगे बढ़ते रहें, या फिर आप यू टर्न ले लें या आप लेफ़्ट टर्न लें या आप राइट टर्न लें। तो अगेन मैं कहूँगी एक डायरेक्शन अपने लिए चूज़ करना चाह रहे हैं, कहीं एक डायरेक्शन अपने लिए डिसाइड करना चाह रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आपको पर्सनल फ्रंट में भी कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है और उसी से ही रिलेटेड एक सोच आपके माइंड में चल रही है। और देखिए अगेन जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, कहीं डीपर लेवल के लिए ग्रेस का कार्ड कहता है कि मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि आप वो ही डायरेक्शन चूज़ करना चाहते हैं, वो ही डिसीजन लेना चाहते हैं जिसकी वजह से आपकी लाइफ में एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आए, एक ग्रेस आए, एक अगेन मैं कहूँगी सोफिस्टिकेशन रहे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए ब्लू मून का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बिलीव इन the impossible. तो देखिए इस वीक हो सकता है कि कुछ चीज़ें आप अपने लिए चाह रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आपके मन में ये ख्याल आ रहा है कि भाई ये तो इम्पॉसिबल है। और देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा, या मैं कह सकती हूँ कि जो भी आप चाह रहे हैं वो सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए मनी, पैसा या फिर कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ हो सकती है।
अगेन देखिए, सबके लिए ये चाहत डिफर कर सकती है, लेकिन जो भी आप चाह रहे हैं, कहीं फिर से मैं कहूँगी साथ ही साथ आपको ये ख्याल आ रहा है कि भाई ये तो इम्पॉसिबल है। और यहाँ पे ये कार्ड आपको कहता है कि जब तक आप ये सोचते रहेंगे कि ये इम्पॉसिबल है, इस चीज़ को आप नहीं पा सकते हैं, तब तक यकीन मानिए आप बिल्कुल भी उस चीज़ को नहीं पा पाएंगे। और जब you know आप ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे कि हर चीज़ पॉसिबल है, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, तभी एक शिफ्ट आपकी एनर्जीज़ में आएगा और आप देखेंगे कि कैसे आप उसको पा सकते हैं। उसी से ही रिलेटेड आपके माइंड में आइडियाज़ आने शुरू हो जाएंगे, उसी से ही रिलेटेड कहीं चीज़ें आपको दिखनी शुरू हो जाएंगी या फिर होनी शुरू हो जाएंगी। तो देखिए नटशेल में फिर से इस कार्ड का मैसेज है कि जो भी आपको इम्पॉसिबल लग रहा है आप उसमें विश्वास रखें, अपने आप को कहें कि हर चीज़ पॉसिबल है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।